नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है एजुकेशन जोन। और दोस्तों, सबसे पहले मैं माफ़ी चाहूँगा कि मैं वीडियोस नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि मेरी खुद की जो तबीयत यहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही थी, इसलिए मैं वीडियोस नहीं बना पाया। और अभी भी जो है केवल मैं बोल रहा हूँ और बाकी स्क्रीन कोई और ही हैंडल कर रहा है। तो चलिए आज की इस वीडियो के अंदर हम देखते हैं, ठीक है। ये वीडियो बनाना ज़रूरी था। एक्चुअली मैंने आपको बताया था कि जो जेएनयू ने है नए M B A Programme के लिए जो है यहाँ प्रोग्राम स्टार्ट किया है और उसके एप्लीकेशन फॉर्म जो है बीस फरवरी सॉरी बीस जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। तो बीस जनवरी से स्टार्ट हो गए थे और मैं वीडियो नहीं बना पाया, ठीक है। लेकिन ये वीडियो बनाना ज़रूरी था, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए और ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना और जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले ताकि जेएनयू की हर एक अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर देखने को मिले। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मित्रों, आपको सबसे पहले क्या करना है, जेएनयू की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना और ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में मैंने आपको काफ़ी जो है पहले भी बता दिया है, काफ़ी सारी जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको दे दी है, ठीक है। तो आपको जेएनयू की ऑफिशियल वेबसाइट आप देख सकते हो, मेरी स्क्रीन पे कुछ इस तरह से इंटरफेस है और आज मैंने थोड़ा इसमें चेंज किया है, वो मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इसमें क्या चेंज किया, लेकिन आपको वीडियो को पूरा देखना है। अब आप मेरी स्क्रीन पे कुछ इस तरह से देख रहे हो, ये केवल और केवल नोटिफिकेशन है जो जेएनयू ने अभी तक जो जारी किया है, ठीक है। लास्ट ईयर के है, I think last year से मतलब जो स्टार्ट हो रहा है वो एप्लीकेशन फॉर्म है जो आपके मतलब एग्ज़ाम आपका मई में होगा, वो जितने भी नोटिफिकेशन जारी हुई है वो सारी के सारे इसके अंदर है। और जो अब एमबीए का जो नोटिफिकेशन है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर ये application for admission to Jnu MBA programme दिख रहे हो आप, ये न्यू नोटिफिकेशन है, ठीक है। और जो बाकी नीचे जो नोटिफिकेशन है वो भी जो है न्यू नोटिफिकेशन ही है और वो नोटिफिकेशन मैंने ऑलरेडी आपको बता दी है और आप यहाँ से भी इस नोटिफिकेशन को देख सकते हो। अब आप जेएनयू को जो मेन ऑफिशियल वेबसाइट और जो होती है उस पर हम चलते हैं, ठीक है। मैं उस पर आपको ले चलता हूँ। आपने यहाँ से देख लिया ना, इस तरह से आप जो है नोटिफिकेशन, पुराने जो नोटिफिकेशन वो भी यहाँ से देख सकते हो। तो मित्रों, हम जो है जेएनयू की अब ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच चुके हैं और मैं आपको बता दूं कि जेएनयू को जो है पचास साल यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। नाइनटीन सिक्सटी नाइन में जो है जेएनयू की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो आज जेएनयू को जो है पचास साल कंप्लीट हो चुके हैं और इसी के उपलक्ष्य में जो है जेएनयू ने ये एमबीए के फॉर्म निकाले थे। तो चलिए देखिए, जैसे कि आप जेएनयू की ऑफिशियल वेबसाइट आ गए तो अब आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है वही चीज़, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है, ऑनलाइन एप्लीके ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर ये admission to Jnu MBA programme, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। आपको जो है सबसे पहले यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन करना होता है। जेएनयू के अंदर आप जो है किसी भी प्रोग्राम में अगर एडमिशन लेते हो तो सबसे पहले आपको जेएनयू की वेबसाइट पे रजिस्टर होना पड़ता है। तो आप इस पर सबसे पहले क्या करना है, आपको रजिस्टर कर लेना है, ठीक है। रजिस्टर करने के बाद आपके पास एक मैसेज आएगा, ठीक है। मैसेज आएगा, उसके अंदर आपके पासवर्ड और आईडी जो है, ईमेल आईडी तो आपकी होगी और पासवर्ड उसमें लिखे होंगे। जैसे ही आप वो ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल दोगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन भी दिख रहा है साइड में, आपको इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपके पास सारी लिस्ट खुल जाएगी। मैं आपको डिटेल से बता रहा हूँ, थोड़ा टाइम लगेगा, ओके रुकिए। तो यहाँ पे आपको जो है इसके अंदर अपना नाम, ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड, ठीक है, और मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें डालनी है, ठीक है। पासवर्ड आप ध्यान रखना, जो भी आप पासवर्ड यहाँ पे डालते हो वो अच्छे से याद रखना। प्लस जो ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी आप वही ईमेल आईडी डालना जो आप यूज़ लेते हो, मतलब आपकी पर्सनल जो जीमेल आईडी है वही जीमेल आईडी है इसमें डालनी है। डालने के बाद आप डायरेक्टली यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो कुछ इस तरह से आपके सामने लिखा हुआ आएगा, congratulation your registration is complete successfully, यानी कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब आप अपनी ईमेल आईडी पे जाके जो है वेरिफिकेशन करवा सकते हो, ठीक है। आप ईमेल एड्रेस पे भी जाके चेक कर सकते हो या फिर डायरेक्टली जो आपने आईडी और पासवर्ड लगाया है वो लॉगिन में लगा के आप डायरेक्टली लॉगिन हो सकते हो। तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे लॉगिन हो जाता हूँ। तो आप कुछ इस तरह से देख सकते हो, जेएनयू की तरफ से मुझे ये मेल मिला है अभी अभी, ठीक है। इस तरह से आपके पास मेल आएगा, ठीक है। और अब आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, click here to active your account, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली यहाँ पे हो जाएगा और आप जेएनयू की ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुँच जाओगे, ठीक है। ये लीजिए, ये जो है आपका रजिस्ट्रेशन इसके अंदर हो गया। अब डायरेक्टली आप इसके अंदर लॉगिन कर सकते हो। तो हम सिंपली इसमें लॉगिन कर लेते हैं। अब मैं लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। मैंने ऑलरेडी पासवर्ड आईडी सेव कर लिया है। तो जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो आपके पास जो एप्लीकेशन फॉर्म खुल के सामने आ जाएगा। अब हम देखते हैं इसके अंदर आपको किस प्रकार से फिल करना वो सारी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस है वो मैंने आपको जो है पहले वीडियो के अंदर बता दी थी, लेकिन फिर से मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ठीक है। यहाँ पे दो सौ ये सॉरी दो हज़ार रुपये और हज़ार रुपये, ठीक है, एस सी एस टी और उनके लिए हज़ार रुपये और ये जो जनरल वालों के लिए है दो हज़ार रुपये यहाँ पे रखे गए थे।
ये देखिए आई थिंक ऑटोमेटिकली इसके अंदर फिल हो गया है। कुछ डिटेल जो जीमेल से थी, मोबाइल नंबर वगैरह और जो आईडीज़ है वो मेरी सारी जो है ऑटोमेटिकली इसके अंदर फिल हो गई है। लेकिन आपको यहाँ पे ऐसे नहीं करना है, ठीक है। आपको सबसे पहले इस पर लिखा हुआ है नाम, तो आपको नाम डाल देना है और फिर ईमेल आईडी डाल देनी है, मोबाइल नंबर डाल देना है, फिर डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, जेंडर, जेंडर के अंदर आपको सिलेक्ट करना है मेल फीमेल, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी आपको चूज़ करनी है, जो भी आपकी कैटेगरीज है, ठीक है। ये नेशनलिटी इसके अंदर भी आपको जो है इंडियन कर देना है, ठीक है। अगर आप अलग जैसे फॉरेन से हो तो आप वो भी इसके अंदर फिल कर सकते हो अलग अलग, ठीक है। Father's name, mother mother's name, ये सारे आपको इसके अंदर फिल करने हैं। स्टेट, ठीक है, और मतलब आप शादीशुदा हो या नहीं, वो सारी चीज़ें इसके अंदर फिल करनी है। ब्लड ये ब्लड ग्रुप भी इसके अंदर पूछा है तो वो भी चीज़ भी आपको इसके अंदर डालनी है, ठीक है। Have you been a student of JNU, ठीक है, यदि आप पहले से जेएनयू के स्टूडेंट हो तो आपको यस करना है, ठीक है, अगर नहीं हो तो नो करना है, ठीक है। मंथली जो आपकी इनकम है वो आपको इसके अंदर डालनी होती है। तो ये आप सारी चीज़ें इसके अंदर देख सकते हो। अगर आपकी कोई भी चीज़ इसके अंदर समझ नहीं आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद है, चलिए उसके बाद और देख लेते हैं। इसमें आपको अपना ईमेल एड्रेस, सिटी, स्टेट, ठीक है, पिन कोड नंबर और ये कंट्री, ये सारी चीज़ें आपको डालनी है, ठीक है। वही चीज़ अगर आप जो ऊपर जो एड्रेस आप डाल रहे हो और सेम ही एड्रेस डालना चाहते हो तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, नीचे ऑटोमेटिकली वही चीज़ें फिल हो जाएगी, ठीक है। फिल करने के बाद जैसे ही आप नीचे आओगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको टेंथ, ट्वेल्थ एंड जो ग्रेजुएशन के अंदर और पोस्ट ग्रेजुएशन, यूजी, पीजी, ठीक है, टेंथ, ट्वेल्थ, इन सब में जो भी आपने जितने नंबर लिए हैं, जो भी आपका मतलब बोर्ड है जहाँ से आपने किया है, वो सारी चीज़ें डालनी है, ठीक है। सब्जेक्ट वो सब चीज़ें इसके अंदर, परसेंटेज सारी चीज़ें फिल करनी है। और उसके बाद आपको जो है इस फॉर्म को, और ये देखिए अगर आपने जो है के टेस्ट दिया है इसी लास्ट ईयर तो आप उसके रजिस्ट्रेशन वगैरह नंबर जो है वो भी इसके अंदर डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद है वर्क एक्सपीरियंस, यानी कि आपने पहले कहीं पे काम किया है तो आपको उसकी डिटेल के भी इसके अंदर फिल करनी होती है। अगर आपने नहीं किया तो आप इसमें नो कर सकते हो, अगर आप येस करोगे तो ठीक है, आपकी पोजीशन वगैरह सारी चीज़ें इसके अंदर पूछेगा, ठीक है, वो आपको इसमें फिल करनी होती है। उसके बाद जैसे आप नीचे आओगे, ठीक है, उसके बाद आपको जो है इसके अंदर आपके फ़ोटो, साइन, ठीक है, वो सारी चीज़ें, कास्ट, ये कैटेगरी सर्टिफिकेट इसके अंदर चाहिए, ठीक है, टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन, ठीक है, इन सब की जो मार्कशीट है वो भी आपको इसके अंदर फिल करनी है।
और उसके बाद जो है इसके अंदर आधार कार्ड भी आपको जो है अपलोड करना है, आधार कार्ड के भी जो है फ़ोटो इसमें अपलोड करनी है। आप इसे जो है पीडीएफ के अंदर भी अपलोड कर सकते हो, लिखा हुआ है पीडीएफ में भी आप इसे इजीली जो है अपलोड कर सकते हो, तो आप मेरे हिसाब से पीडीएफ में अपलोड कर सक लेना, ठीक है। उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसमें सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको जो है प्रोसेस पेमेंट, आपको पेमेंट जो है मैंने बताया था पहले भी वीडियो के अंदर, आप ऑनलाइन या क्रेडिट कार्ड उनसे सबसे कर सकते हो, ठीक है, या फिर आप ई मित्रा से भी इसमें जमा करवा सकते हो। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, और आपके कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से कमेंट करके बताना। मैंने आपको ईजिली जो है बताया है कि किस प्रकार से आप फॉर्म इसके अंदर फिल कर सकते हो, ठीक है। हम मैं जो इसके अंदर लास्ट में सेव करके इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि फिर आगे जो हमें पेमेंट वगैरह भी इसमें जमा कराना होता है, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।